आज से लगबग 6 महीने पहले यहां पर एक हाथी को जो है कैद करके रखा जाता है वो मदान्त हाधी था और कल रात की घटना को देखते हुए आज बन विभाग ने इस जंगल एरिया को पूरा खाली करा दिया है आज उसको रिटलाइज करने के लिए बन विभाग के आला अ अधिकारी अंदर गय हुए है और आपको मैं दिखा सकता हूँ कि उदर देखे जेसीवी भी लगी हुए है जेसीवी से अगर उसे रोकना है तो फिर जेसीवी से भी रोक सकते हैं तो वो को अवेर करने के लिए यह रास्ते ब्लाग कर दिया गया है जिसके वह जासे आज इ तो इसके लिए जेसीवी को भी लगाया गया है आप में रोट से जवाएंगे तो वहां पर दमकल विभाग को भी लगाया गया दमकल विभाग को इसलिए लगाया है कि पानी के बहुचार से उसको रोका जाए तो प्रसाशन पूरी तरह से कोशिज कर रहा है कि हम हाथी को नियंत्र में करने और उसे अगर इनकेस हाथी को नियंत्र में नहीं कर पाए तो हम उसको घनी आवादी में जाने से कैसे रोक है यह पूरा प्रसाशन प्रसाशन करने में जुटा हुगा है बताया जाता कि हाथी कुछ दिन पहले एक यग था उसमें गई थी और वहां तीन लोगों की जान ले ली थी जी आपको बता दे कि यह लगवक छह मेने पहले एक यग में यह सामिल हाथी हुआ था वहें पर यह बोरा गया था तो जिसमें तीन लोगों की जान भी चली गई थी तो हापर काफे मसकत के बाद इसको नियंत्र में किया जा सका लगवक पूरा दिन लगया था उसके बाद से ही यहां पैव उसको रखा गया है हलांकि बीच बीच में काफी शासन प्रसासन के गाई लाइन भी आते रहे और अभी तक तो ठीक था इसको चिडिया घर में अस्थानांतिर करने के भी बीच में बात चल नहीं थी लेकिन इसके स्थिति को अच्छा कितने लोग थे उस समय उस समय हम लोग आठ दस लोग इसको किसको चोट लगी है किसको नाम क्या है अच्छा मंगू और मुस्तपा को चोट लगी कहां भरती हैं मेटकल में गया है